Hello everyone, this is Rahul Meena, faculty of Quantitative Aptitude. Welcome you all in the official YouTube channel of Adda247 Regulatory Bodies and SO. So आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं आप सभी के लिए vedic maths की, क्योंकि कैलकुलेशन किसी भी एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो, ये vedic maths की हम लोगों की पहली क्लास है जिसके अंदर हम लोग सीखने वाले हैं कि किसी भी नंबर का multiplication हम लोग फाइव के साथ किस तरह से कर सकते हैं और ट्वेंटी फाइव के साथ किस तरह से कर पाएंगे। आपको सिर्फ माइंड कैलकुलेशन करने की ज़रूरत होगी इसके अंदर। तो आइए ज़रा सीखते हैं कुछ। सो, हमारे पास एक नंबर गिवन है, एक सिंपल सा नंबर आपके पास अवेलेबल है यहाँ पे, ठीक है, और इस नंबर का multiplication हमें फाइव के साथ करना है। तो किस तरह से करेंगे? सबसे पहले ये जो फाइव आपके पास है, ओके, सो फाइव को हम लोग क्या लिख सकते हैं? लेट सपोज ये जो फाइव है, फाइव को एक सिंपलेस्ट फॉर्मेट में हम लोग टेन बाई टू लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? टेन बाई टू लिख सकते हैं। मतलब ये होगा कि अब हमें इस फाइव को फाइव ना कंसिडर करते हुए क्या सोचना है कि ये हमारे लिए टेन बाई टू है। क्लियर? तो जो भी नंबर होगा हमारे पास, हम उसको क्या करेंगे, इस टू से पहले डिवाइड करेंगे और एक सिंगल जीरो उसमें ऐड कर लेंगे। तो अगर हम फाइव का मल्टीप्लाई इसमें करें तो किस तरह से करेंगे, आप गिवन नंबर को हाफ कर लीजिए, तो इसका हाफ कितना बना, वन फोर फोर और एक जीरो उसमें ऐड कर लेंगे। सो ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया इसका। ठीक है, चलिए इसी तरह से एक और एग्जाम्पल सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। एक और क्वेश्चन लेकर चलते हैं हम लोग कि हमारे पास कुछ इस तरह से एक नंबर लिखा हुआ है, ठीक है, इसको भी हमें फाइव से multiplication करना है। तो कैसे होगा, फाइव का multiplication जब कभी भी किसी नंबर में हो तो उस गिवन नंबर के साथ जो है हाफ कर लीजिए उसको और एक जीरो लगा दीजिए। तो इसको हाफ कितना बना, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू टू ज़ा फोर एंड टू वन ज़ा टू और एक जीरो। तो ये हमारा आंसर हो गया इसका। ठीक है, क्लियर। इसी तरह से लेट सपोज एक और एग्जांपल हम लोग यहाँ पर देखें कि मान लीजिए आपके पास नंबर लिखा हुआ है कुछ इस तरह से, ठीक है, और इस नंबर को भी क्या करना है, फाइव से multiplication करना है। तो क्या करेंगे आप लोग कि जो फाइव हमारे लिए है वो एक्चुअल में टेन बाई टू है सर, वो कितना हमारे लिए टेन बाई टू है। तो जो भी गिवन नंबर होगा इसके साथ में हम उसको क्या करेंगे, हाफ करेंगे और एक जीरो ऐड कर देंगे। तो जब आपने इसका हाफ किया, सो टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, लेफ्ट विथ वन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, लेफ्ट विथ वन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व और एक जीरो आपने उसमें ऐड कर देना है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, I hope कि आप लोग इतना समझ चुके होंगे कि how we can multiply any number with five. Clear? Let's move on to the next part और कुछ और नया सीखने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए कि अगर आपको किसी नंबर को मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी फाइव के साथ, then how we can do this. Okay, so similarly guys twenty five, so twenty five, if I talking about the twenty five, so twenty five can be written as, twenty five can be written as hundred by four, hundred by four. So you have to think like this. आपको ये सोचना है कि सर ट्वेंटी फाइव का multiplication किसी नंबर में, मतलब क्या करना है, हमें हंड्रेड बाई फोर का मल्टीप्लाई करना है। तो जो भी नंबर आपके पास गिवन है उसको आप फोर से डिवाइड कर लीजिए और टू जीरो उसमें ऐड कर लीजिए। ठीक है, अब जब हम इसको फोर से डिवाइड करेंगे, सो फोर से अगर डिवाइड किया आप लोगों ने, सो फोर सेवन से कितना हो गया इसमें, ट्वेंटी एट हो गया।
फोर सेवन से कितना हो गया ट्वेंटी एट, लेफ्ट विथ वन, और फोर फोर से कितना हो गया सिक्सटीन, हम इसमें दो जीरो भी ऐड कर लेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। क्लियर? ओके, चलिए एक एग्जाम्पल हम और देखते हैं, है ना। तो जो हमारे पास कुछ इस तरह से लिखा हुआ है, हमें देखना है कि जब इसको multiplication करेंगे तो हमारा आंसर कितना आना चाहिए, ठीक है। सो इसको मल्टीप्लाई करना है 25 के साथ। अगेन आपको क्या करना होगा sir, we need to multiply with 25। So 25 can be written as 100 by four. हमें क्या एज्यूम करना है कि सर ये हमारे लिए कितना है, 100 बाई फोर है हमारे लिए। तो हम इस नंबर को 4 से डिवाइड करेंगे, इस नंबर को 4 से डिवाइड करेंगे। 4 से अगर आपने डिवाइड कर लिया, सो चार छः बार, सो चार छः कितना हो गया चौबीस, कितना हो गया ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स ज़ा twenty four, left with three, four eight ज़ा thirty two and zero, but we need to put two more zeros, so our answer must be sixty eight thousand. हमारा आंसर कितना हो गया, सिक्सटी एट थाउजेंड हो गया, ठीक है। एक फाइनल एग्जांपल और देखते हैं हम इसका, ठीक है, और ज़रा आप लोग भी इसको बनाने की कोशिश करिए कि इसका आंसर हम निकालेंगे तो क्या निकल कर आएगा, ठीक है। So if I talking about twenty five, so again twenty five can be written as hundred by four, twenty five can be written as hundred by four. So हमें सिर्फ इसको चार से डिवाइड करना है। अगर आपने फोर से डिवाइड कर लिया इसको, सो फोर टू से कितना हो गया, एट हो गया, फोर वन से कितना हो गया, वन हो गया, फोर वन ज़ा फोर, लेफ्ट विथ टू, फोर सिक्स ज़ा कितना हो गया, ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स ज़ा कितना हो गया, ट्वेंटी फोर, ठीक है। बचा हमारे पास कितना, थ्री, फोर एट ज़ा थर्टी टू और दो जीरो हमारे पास यहाँ से आ जाएगी, तो हमारा आंसर कितना हो गया, two one six eight double zero. Clear? उम्मीद करेंगे आप लोग ये ट्रिक समझ पाए होंगे, सीख पाए होंगे अच्छे से, है ना। तो आप लोग आगे से इसी मेथड का यूज़ करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हमने आपको कुछ क्वेश्चंस एग्जाम्पल के तौर पर दिए हैं, so please do comment the answers of this questions in the comment box. Clear? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर लें ताकि आपको क्लासेस के नोटिफिकेशन जो है यहाँ से रेगुलर बेसिस पर मिलते रहें, क्योंकि बच्चों काफ़ी सारी यहाँ पर लाइव क्लासेस और पेड क्लासेस भी चलती रहती है। अगर आप Adda247 के महापैक में एनरोल करना चाहते हैं, जिसके अंदर आपको live classes, video classes, test series, e books, spoken English classes सब कुछ मिलेगा, आप इस रेफरल कोड का यूज़ कर सकते हैं जो कि क्या है वाई सेवन वन जीरो, ताकि आपको मैक्सिमम डिस्काउंट यहाँ पर मिल पाए, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम इतना ही रखते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। ओके, मिलते हैं एक नई vedic maths की ट्रिक में अगले वीडियो में। So guys, thank you so much, thank you so much for joining this session. Bye bye, take care.